Hi everyone, I hope you are doing great. मैं रुपेश कुमार मिश्रा अपने YouTube channel brainstorm Ed पर आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, आज के वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे, जिनका भी बीए, बीएससी, बीकॉम का पार्ट वन का रिजल्ट आया था, मतलब 2022 से 25 सेशन के जितने भी छात्र हैं जिनका रिजल्ट दो महीने तीन महीने पहले साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स का जारी हुआ था, उसमें जितने भी छात्र प्रमोट हुए, मतलब जो प्रमोट हो गए हैं, जो पास नहीं कर पाए, वो अपने रिजल्ट का करेक्शन कैसे करवा सकते हैं। दूसरा टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या पार्ट वन में जो प्रमोटेड छात्र हैं वो पार्ट टू का एग्जामिनेशन दे सकते हैं या नहीं। इन दो टॉपिक पर हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे और यूनिवर्सिटी से आपका क्या अपडेट आया है इस संबंध में ये भी मैं आपको बताऊंगा कि पार्ट वन में जो प्रमोटेड छात्र हैं वो अपने रिजल्ट का करेक्शन कैसे करवा सकते हैं। साथ में जो पार्ट वन में फेल हो गए हैं, मतलब प्रमोट हो गए हैं, फेल नहीं कहना चाहिए, वो लोग पार्ट टू में बैठ सकते हैं, मतलब पार्ट टू का एग्ज़ाम दे सकते हैं या नहीं। डिटेल में हम लोग चर्चा करने वाले हैं आज इस टॉपिक पर और यूनिवर्सिटी का क्या अपडेट है इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा आपके रिजल्ट से संबंधित, मतलब पार्ट वन रिजल्ट से संबंधित। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकॉन है प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगा। मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा वो आपको समय समय पे मिलते रहे मिलता रहे, इसके लिए आपको चैनल के साथ में जुड़ जाना। यूनिवर्सिटी का हर एक अपडेट, एजुकेशनल कंटेंट हो, आपका कहने का मतलब स्टडी मटेरियल हो, सब कुछ इस चैनल पे देखने को मिलता है। आप चाहें तो हमारा Telegram Channel भी है, उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ के जाके वहाँ पे जाके आपको टाइटल पे जैसे क्लिक करोगे नीचे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, उस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको फ़ायदा मिलेगा। हर एक नोटिस, हर एक नोटिफिकेशन, हर एक स्टडी मटेरियल उस ग्रुप में भेजा जाता है। जैसे आपका पार्ट टू का एग्जाम होगा उससे रिलेटेड कंटेंट और पार्ट थ्री का भी अगले साल होगा। आइए बात करते हैं हम लोग। देखिए, सबसे पहले बात है कि पार्ट वन promoted रिजल्ट का कारण क्या सब हो सकता है, ये सबसे पहले आप जानिए। एक कारण हो सकता है अब्सेंट का, जो छात्रों को, बहुत सारे छात्रों को अनुपस्थित कर दिया गया है। अगर मान लीजिए किसी कारणवश आपको अब्सेंट कर दिया गया है, उस वजह से भी आप प्रमोट हो गए हो, जबकि आपने परीक्षा दिया था लेकिन फिर भी आपके रिजल्ट में अब्सेंट दिख रहा है, तो इसका कंक्लूजन क्या है, इसका सुधार करवाने का रास्ता क्या है? आप क्या करो, जहां आपने परीक्षा दिया था उस कॉलेज पे आप चले जाओ, मतलब आपका परीक्षा केंद्र जो था वहां पर चले जाओगे, वहां से एक मेमो ले लेना, मेमो या फिर अटेंडेंस सीट जिस पे आपने अटेंडेंस बनाया था। कहने मतलब कुछ तो एविडेंस चाहिए दिखाने के लिए कि हाँ मैं परीक्षा में उपस्थित था, उसके बावजूद भी यूनिवर्सिटी के द्वारा द्वारा मुझे अनुपस्थित कर दिया गया। वो मेमो ले लेना है, अपना एडमिट कार्ड ले लेना, साथ में अब्सेंट वाला जो मार्कशीट है, मार्कशीट तो आपने प्रिंट किया होगा, उस प्रिंट मार्कशीट हो गया आपका। उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन, आवेदन लिख के उन चारों पेपर को संलग्न करके कॉलेज पे मत जाना। आप बहुत सारे वीडियो में बताते हैं यूट्यूब चैनल वाले कि कॉलेज पर जाना, आप सीधे यूनिवर्सिटी में परीक्षा नियंत्रक के पास जाओ और वहाँ पे जाके बोलो कि सर मेरे पास सारा एविडेंस है, उसके बाद भी मुझे देखिए कि एब्सेंट कर दिया गया है। पहला रीज़न ये हो सकता है आपका प्रमोट होने का कि एब्सेंट हो गया। तो कंट्रोलर के पास जाइए और उनको अपनी समस्याओं के बारे में अवगत करवाइए। निश्चित रूप से वो इसका निराकरण करेंगे, लेकिन इसके लिए थोड़ा आपको परेशानी झेलना पड़ेगा। उनको बताइए कि मैं प्रेजेंट था, मेरे पास में सारा प्रूफ है। एविडेंस के लिए आप अपने परीक्षा केंद्र पर जाके मेमो या अटेंडेंस सीट का प्रूफ आप निकलवा लोगे कि हाँ आप परीक्षा में प्रेजेंट थे, उसके बाद भी आपको एब्सेंट कर दिया गया है। पहला रीजन एब्सेंट का हो सकता है। दूसरा ये कि आपको कम मार्क्स मिला है, मतलब less marks, you have got less marks. मान लीजिए आपका पास मार्क्स जो ऑनर्स का होता है वो आप सभी को पता होगा, या जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि दो ऑनर्स पेपर आपका होता है, पार्ट वन और पार्ट टू में दो दो पेपर, पार्ट थ्री में चार पेपर होता है। तो पार्ट वन और पार्ट टू में 90 मार्क्स आपका पासिंग है, दोनों पेपर मिला के आपको 90 अंक लाना ही है। टोटल टोटल 200 का आपका परीक्षा होता है, 200 का ऑनर्स पेपर दोनों पार्ट में 200 200 का। अगर आप 90 अंक मान लो दोनों सब्जेक्ट को मिला के लाओ, या एक सब्जेक्ट में आप 80 लाओ, एक सब्जेक्ट में 10 लाओ, फिर भी आप पास हो। अगर किसी सब्जेक्ट में आप 90 ला लो और एक में आप जीरो लाओ, फिर भी आप पास हो। मतलब दोनों को मिला के 90 क्रॉस करना है किसी भी हालत में, अन्यथा आप फेल हो जाओगे या प्रमोट हो जाओगे। तो लेस मार्क्स होने के कारण अगर आपका मान लो promoted है, ये भी हो सकता है। जीरो मार्क, अब जीरो मार्क तो मुझे समझ नहीं आता है कि किसी छात्र को जीरो मार्क कैसे मिल जाता है, कुछ ना कुछ तो वो लिखता होगा फिर भी जीरो मार्क मिल जाता है। तो आप एक एप्लीकेशन दे दोगे यूनिवर्सिटी में, जिनका कम मार्क्स है वो भी एप्लीकेशन देंगे और जीरो मार्क वाले भी। और एप्लीकेशन देने के साथ साथ सिर्फ उसी एप्लीकेशन पर निर्भर नहीं रहना है, मतलब आप लोग का एक विशेष परीक्षा, स्पेशल एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, उसका फॉर्म भर देना और बाकी चीज़ प्रोसेस में छोड़ देना। होना होगा तो होगा, नहीं होना होगा तो वो नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। हाँ, आपके पास क्या क्या रास्ता है इसके लिए, आप कैसे सुधार करवा सकते हो, थोड़ा मैं शॉर्ट में आपको बता दूंगा। वो आप चाहो उस रास्तों को अपना करके, वो जो विकल्प आपके पास है उसको फॉलो करके अपने रिजल्ट में सुधार करवा सकते हो, लेकिन बहुत ही कम चांस रहता है रिजल्ट सुधार होने का उसमें भी, लेकिन ट्राई करके देख लेना। तो एप्लीकेशन दे करके आप अपने एग्जामिनेशन का तैयारी जारी रखो। पार्ट वन में जितने भी छात्र हैं, मतलब पार्ट वन का जिन्होंने एग्जाम दिया था, promoted है, वो पार्ट टू का एग्जाम दे सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं जब पार्ट टू का आपका एग्जाम का फॉर्म आएगा। लेकिन पार्ट वन के लिए भी एक स्पेशल एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा इस बार, क्योंकि अब तो सेमेस्टर वाला हो गया, नहीं तो इससे पहले जैसे पार्ट वन का होता था उसी के साथ आपका पुराने वाले का भी हो जाता था। तो आपका स्पेशल एग्जाम होगा, उसको आप क्वालिफाई करोगे, उसमें पास नहीं होगा, क्वालिफाई और डिस्क्वालीफाइड बताएगा, तो उसको आपको पास कर लेना है। और पार्ट टू, उसके बाद आप पार्ट थ्री में बैठ सकते हो, ठीक है जी। उसके बाद आपका एक रीजन हो सकता है आप सब्सिडियरी में फेल हो गए होगे, तो सब्सिडियरी में फेल होने पर आपको फिर से एग्जाम देना पड़ेगा। जैसे आप मान लो एक ऑनर्स पेपर में फेल हो गए, मान लेते हैं, तो क्या आपको फिर से दोबारा क्या करना पड़ेगा, मैं बता दूं, दोनों ऑनर्स पेपर का एग्जाम देना पड़ेगा। फेल हुए हो एक ऑनर्स पेपर में, एग्जाम देना है दोनों का, ये नहीं कि एक में फेल हुए तो एक का ही देना है। और सब्सिडियरी में फेल हुए हो तो उस सब्सिडियरी पेपर का आपको एग्जामिनेशन देना पड़ेगा जब आपका स्पेशल एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा यूनिवर्सिटी का पार्ट वन का।
और अगर ऑनर्स में फेल हुए तो दोनों पेपर का, ठीक है। एक पेपर में फेल हो तो दोनों का देना पड़ेगा। सब्सिडरी में फेल होने पर एग्जाम देना है। पास मार्क्स आपका 90 है। करेक्शन कैसे करवा सकते हो, सबसे पहले रीजन पता करो, उसके बाद अपना स्टेप आप, ठीक है, अपना स्टेप लो। देखो एक स्पेशल परीक्षा लिया जाएगा, इसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया, जो promoted होंगे, क्योंकि अब नया सेमेस्टर वाला सिस्टम आ गया तो उसके साथ अब वो होगा नहीं तेईस से सत्ताईस वालों के साथ। अब एक बात और आपको ध्यान रखना है कि बार बार प्रमोट नहीं होना है, ये खेल नहीं बना देना है प्रमोट को, क्योंकि बार बार प्रमोट होने पर रजिस्ट्रेशन भी फेल हो सकता है। पाँच साल का रजिस्ट्रेशन रहता है, पाँच साल के अंदर आपको ग्रेजुएट होना है, नहीं हो गए तो फिर आपका कहने का मतलब रजिस्ट्रेशन समाप्त हो जाएगा, फिर से एडमिशन लेना पड़ेगा। स्पेशल डेट आने के बाद, एग्जाम देने के बाद आपको रिजल्ट में पास होंगे तो वहाँ पर क्वालिफाइड दिखेगा। तो जो छात्र एब्सेंट है पार्ट वन के एग्जामिनेशन में, उनको पार्ट टू का फॉर्म भर देना है। ये नहीं कि आपने एप्लीकेशन दिया तो उसके भरोसे बैठना है कि मेरा रिजल्ट करेक्शन हो जाएगा, नहीं, आप फॉर्म फिलअप कर देना और आपका कहने का मतलब अगर सुधार होना होगा तो सुधार हो जाएगा, अन्यथा आप आगे का एग्जामिनेशन जो होगा उसका दोबारा से उसको आपको एग्जाम देना है। प्रमोट का मतलब प्रोन्नत होता है, फेल नहीं होता है। इसलिए पार्ट वन के जितने भी बच्चे हैं जो पार्ट वन में फेल हुए थे वो पार्ट टू का एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं, इसमें कोई उनको रोक ठोक नहीं है जैसे फेल में हो जाता है। लेकिन आपको पार्ट वन एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना पड़ेगा, अन्यथा पार्ट थ्री में फिर प्रॉब्लम होगा। अब इसके लिए समाधान क्या क्या है, थोड़ा शॉर्ट टाइम में मैं इसको खत्म करूंगा एक मिनट में। जो भी छात्र अपने अंक से असंतुष्ट हैं, मान लो उनका उन, उनको उम्मीद था कि 200 में 200 अंकों में ऑनर्स में मेरा 170 आना चाहिए, 140 आना चाहिए, 130 आना चाहिए, उनको प्रमोट कर दिया गया, या उनको मान लो 10% कम नंबर दिया गया, तो फिर वो क्या कर सकते हैं? उनके पास दो विकल्प है। या तो आप स्क्रूटनी कीजिए। स्क्रूटनी में क्या होता है, आपके अंकों का सम, समीक्षा करके देखा जाता है कहीं पे जोड़ने में तो नहीं छूट गया है, जोड़ने में छूट गया होगा तो जोड़ के नंबर दे दिया जाएगा, घटना होगा तो घट भी सकता है या यथावत रह सकता है जैसा है वैसा। एक स्क्रूटनी का प्रोसेस है जो कि आपको डेढ़ सौ से दो सौ रुपये लगेगा। एक प्रोसेस होता है राइट टू इन्फॉर्मेशन आरटीआई का, आपने सुना होगा, कई सारा वीडियो मैंने इससे रिलेटेड अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप चाहो तो डिटेल में जानने के लिए उसको जाके देख सकते हो, और नहीं तो अगर आपको एक नया वीडियो चाहिए आरटीआई से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में आके आप जरूर बताइएगा अपना राय कि आरटीआई पे आपको स्पेशल वीडियो चाहिए तो मैं बना के अपलोड कर दूंगा। राइट टू इन्फॉर्मेशन में आपको एक कॉपी के लिए दो हज़ार रुपये लगता है। आप जिस कॉपी पे असंतुष्ट हो आरटीआई लगा के एक बार कॉपी मंगवा के देख लो। आरटीआई के बारे में बहुत सारे लोग ना एक अफवाह फैला देते हैं कि इसमें कहने का मतलब ये होता है कॉपी इवैल्यूएशन होता है दोबारा से, कुछ नहीं होगा इसमें। पहले आपके पास में उसका फोटो स्टेट आएगा जब आप आरटीआई फाइल करोगे, फिर फोटो स्टेट आने के बाद कॉपी को आप इंस्पेक्शन करो, कहाँ पे कैसे चेकिंग हुआ है, कैसे मार्किंग किया गया है, कहीं छूट तो नहीं गया है, क्योंकि रीटोटलिंग का प्रावधान है, री इवेल्युएशन का प्रावधान पूरे बिहार में नहीं है। कहीं छूटा हुआ होगा तो ये तो है कम से कम कॉपी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन आपको पूरा तरह से अपने पे विश्वास रखना पड़ेगा, अपना कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका स्ट्रांग रहना चाहिए कि हाँ मैंने जो लिखा है एग्जाम में, जो लिखा था मैंने वो बिल्कुल सही है और फिर भी मुझे कम मार्क्स दिया गया है, तो आप आरटीआई कर सकते हो। अन्यथा आरटीआई करने से भी खास फायदा नहीं है। जो छात्र कॉन्फिडेंट है वही आरटीआई करें। अपने कॉपी को मंगवा के एक बार चेक कीजिए, उसको स्क्रूटनाइज कीजिए कि उसमें क्या मिस्टेक यूनिवर्सिटी के आ, कहने का मतलब परीक्षक के द्वारा किया गया है या आपने कुछ मिस्टेक किया है। सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो ये आपका यूनिवर्सिटी का अपडेट। और एक छोटा सा है कि अगर मान लो जो छात्र तीन चार पाँच अंकों से प्रमोट हो रहे थे या फेल हो रहे हैं, उनको जो है दो तीन चार अंक देकर के पास कर दिया जाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा मार्जिन पांच अंकों से ज़्यादा है फिर आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। आपको स्क्रूटनी करना है या आरटीआई करना है या आप एक एप्लीकेशन दे करके हर एक पैतरा अपना के देखो, रिजल्ट में सुधार हो जाता है तो वेल एंड गुड, लेकिन आप अपने परीक्षा की तैयारी जारी रखो, उसके भरोसे नहीं बैठना है। आरटीआई से संबंधित आप आरटीआई का भी प्रोसेस कर सकते हो, लेकिन तैयारी जारी रखना, क्योंकि आरटीआई में भी समय लगता है, स्क्रूटनी में भी समय लगेगा। सौ बच्चों में से एक से दो बच्चों का ही स्क्रूटनी के बाद, स्क्रूटनी करने के बाद सही होकर मार्क्स आता है, नहीं तो बाकी का वैसे का वैसे रह जाता है। तो आप ऐसे मेरा अगर मानो बात तो आप 90 परसेंट अपने स्पेशल एग्जाम जो कंडक्ट होगा उसका तैयारी करो, एप्लीकेशन दे करके छोड़ दो, सारा प्रूफ आप यूनिवर्सिटी में कंट्रोलर के पास जाके जमा कर दो। आशा कर रहा हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो अपने जूनियर्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करिए और हमारे चैनल के साथ निश्चित रूप से जुड़ जाइए। और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे। इसी तरह के कुछ खास टॉपिक के साथ मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। ईश्वर आप सभी का कल्याण करें। बहुत बहुत धन्यवाद।